हेलो फ्रेंट्स मैं जर्पा वाकम टू माई चैनल देज़ेप स्वाइन्स आप लोग तो जानते ही हो कि अभी बाहर कोवीड-19 कितना फैल रहा है अभी सब कुछ अनलोग तो होई चुका है लेकिन फिर भी हमारा इतना बाहर जाना सेफ नहीं है आप घर बैटे ही अपनी स्किन केर कर सकते हो उसके लिए आपको पाल जाने के बीदो भी ज़रूरत नहीं है प्रेंज आज मैं आपके लिए आपको गर बैटकर बीच कर पाऊगे और पाऊगे इंस्टन फैरनेस यह मैं आज की वीडियो में आपके साथ शेर करना है आज मैं आपके लिए लेकर आएंगो नेचर एसेंस का गोल बीच आज की वीडियो में मैं आपको गोल बीच के बार में रीवी दूंगी आपको डेमो भी दिखाऊंगी आपको गर बैटकर किस तरह से बीच करना है खास करके जो लोग बिगनर से अगर आप पहली बार गर पर बीच कर रहे हो तो आपको किस बातों का ध्यान लगना है यह सब कुछ मैं आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी तो आज की मेरी वीडियो आपके लिए बहुत दी यूसफूल एंड इंट्रेस्टिंग होने वाले है तो मेरे वीडियो को शुरू आज से लेक छोसा से गुआ गोलडन कलर में आपको गौलड बीच का पूरा पैकेजिग में बहुत अच्छा का यह संद्धा देख जा तो मैं ने बहुत सारे ब scratch का एक्सपरियंस किया है है मैंने फै मैंने ब्लीच यूज यह बहुत अच्छा लगा तो मैं काफी ताइम से यह गोल्ड ब्लीची यूज कर रहे हूं तो यह मुझे बहुत अच्छा लगा मुझे ना तो इसकी कोई साइड इपक्स होती है यह अच्छा सा मेरी स्कीन को सूटेबल है बहुत अच्छी अच्छी एकडम ट्रावेट फरंदि कहीं से भी लिख ओने के कोई भी चैंस नहीं थो फ्रैंस स्की प्राइज है सेवांटी रूपी टो साल तक रहती है तो आप इसे दो साल तक कभी भी यह क्रिम ब्लीच अपको मिले गा 35 उसके बाद इस तरह की चोड़ी डिबे में आपको मिलेगा एक्रिवेटर पाउडर वे एक्रिवेटर पाउडर अपको मिलेगा टोटल एड ग्रेम और और उसके साथ-साथ आपको एलोवेरा जेल का चोड़ तूसा दस रुपी वाला लोकल मार्केट में भी अवैलिबल हो जाएगा अपर आप इसे online भी परचेस करसकते हो आप इसे क मैंने में आप tu लल्क सरफ करना चाहते हो लिंक मैंने दिस्क्रिप्शन बोस्क्र बोक्स में दे इया आप के तो सहले बारे में आपको बताई दिया है तो पिछले मैं थो मैं यह 10 यह स्पुन से तु एन 1फ टेबल स्पुन क्रीम ले रही हूं उसके बाद आपको फूर्टी पावडर दिया गया है आपको इससे आपको हाथों में जलन भी हो सकती है और जब आपको ऐसा लगए कि पावडर और क्रीम अच्छे से मिक्स हो गए तो आप इसे 2-3 मिनित तक रहने दीजे ताकि जो भी पावडर के ग्रेंवल सो वो क्रीम के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए तो फ्रेंज यहाँ पर देखो आपको इस तरह से यलो कलर में गोल्ड ब्लीच मिलेगा तो अभी 2-3 मिनित हो गए है और इस तरह से आपका मिक्षर तयार हो चुका है अभी मैं अपने इंगर की मदेच से थोड़ा सा मैं चेक कर लूँगी कि जो भी अंदर मतलब पावडर और क्रीम एक दूसरी के साथ अच्छे से मिक्स हो गए है कि नहीं तो अच्छे से मिक्स हो गए है मुझे इसमें कोई भी ग्रैनुएल्स पावडर के नजर नहीं आ रहे तब ही मैं ऐसे यूज करूंगी तो फ्रेंज एक और बात यूज करने से पहले आपको थोड़ी सी कॉंटिटी में ब्लीच लेना है और आपको इसके दोरान ज्यादा अगर जलन हो या तो फिल कोई भी आपको ज्यादा इरिटेशन हो तो आप इसका यूज ना करें इसका मतलब आपको समझ जाना है कि ये आपकी स्कीन को सूटेबल नहीं है देखो फ्रेंज नॉर्मल जलन तो होगी ही ब्लीच में अगर आपकी संसेट्यू स्कीन होगी तो आपको ज्यादा जलन भी हो सकती है तो आप ये प्रोड़क का यूज ना करें तो आपको समझ जाना है कि आपको ये प्रोड़क आपकी स ज्वैलरी पहने हो या तो फिस सिल्वर ज्वैलरी पहने हो तो आप इससे रिमूट कर दीजे अधरवाइस वो ब्लीच की वज़े से खराब हो जाएगी तो फ्रेंस ब्लीच करने से पहले सबसे पहले आपको अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर देना है उसके बाद आपको अ आपने आखों के इतने नजदीक नहीं लगाना है थो आखो से थोड़ा दूर अपलाई करें रिख जाने के बाद आपको 20-25 मिनित तक उसे सूखने देना है उसके बाद पानी से अपने फेज को साफ कर लेना है और ब्लीच हो जाने के बाद आपको 6-7 घंटे तक कोई भी सौ या तो फिर फेश्वास यूज नहीं करना है अधर्वाइस आपको ब्लीच का रिजल जो मिलना चाहिए वो नहीं मिलेगा सो फ्रेंज आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बोक्स में जबर बताना और वीडियो पसंद आए हो तो लाइक कर देना बाके अपने फ्रेंज के साथ शेर भी कर देना सो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में किसी और अच्छी जी ब्यूटी टिप्स या तो फिर कमेडी वीडियो के साथ थाक्यो सो मच प्रमदी जैब स्वाइन तब तक के लिए बाई-बाई